दोस्तों, जब भी हम गूगल पे एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और उससे पैसे ट्रांसफ़र करते हैं तो हमारे माइंड में बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं कि एक दिन में हम कितनी बार पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और कितना यहाँ पर लिमिट होता है पैसा भेजने का। तो यहाँ पर गाइज मैं आपको सारी कंफ्यूजन आपकी क्लियर करूंगा, वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो चलिए गाइज जानते हैं।
दोस्तों गूगल पे से पैसे ट्रांसफ़र करने की जो लिमिट है ना वो तीन कंडीशंस पे डिपेंड करती है। अब गाइज मैं पहले आपको ये बता दूं कि अगर आप गूगल पे ऐप का यूज़ कर रहे हैं या फिर फ़ोन पे ऐप का यूज़ कर रहे हैं, पेटीएम का कर रहे हैं या फिर भीम और इसके अलावा और भी बहुत सारी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस मार्केट में अवेलेबल है जिसके थ्रू आप पेमेंट ट्रांसफ़र करते हैं, यानी कि मनी ट्रांसफ़र करते हैं। बट गाइज मैं आपको बता दूं, बहुत सारे जो थर्ड पार्टी ऐप है ना, ये एक ही प्लेटफॉर्म पर काम करती है, वो है upi. तो upi में सारे एप्लीकेशन की एक जैसे लिमिट होती है। यहाँ पर गाइज मैं आपको एग्जांपल के लिए गूगल पे एप्लीकेशन का बता रहा हूँ, हालांकि यहाँ पर सभी एप्लीकेशन पर सेम रूल जो है लागू होता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले गाइज यहाँ पर मैं HDFC bank की वेबसाइट पर इसलिए आया हूँ क्योंकि यहाँ पर ना जब आप फर्स्ट टाइम अपना गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम में जो भी एप्लीकेशन आप चालू करते हैं तो फर्स्ट टाइम ना यहाँ पर जब आप अपना upi अकाउंट को एक्टिवेट करते हैं तो यहाँ पर लिमिट होती है पाँच हज़ार रुपये की। यहाँ पर आप देख सकते हैं first time UPI users transactions limit is up to five thousand within twenty four hours. यानी कि मान के चलिए कि आपने फर्स्ट टाइम पहली बार आपने गूगल पे एप्लीकेशन पर अपना bank अकाउंट लिंक किया है, या फिर कभी-कभी ना हम अपना bank अकाउंट नंबर को डिलीट कर देते हैं, अनलिंक करते हैं, उसके बाद हम दोबारा से लिंक करते हैं, तो वहाँ पर भी उस कंडीशन में भी 24 घंटे के लिए आप जो है पाँच हज़ार रुपये तक ही भेज पाएंगे। अगर आप पाँच हज़ार रुपये से ऊपर भेजते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं, तो आपका पैसा ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है। और गाइस याद रखिएगा, ये सिर्फ एक दिन के लिए ही यहाँ पर होता है, उसके बाद आपकी लिमिट बढ़ जाती है। तो पहली कंडीशन तो गाइज ये है। तो अब आपको कभी भी फ्यूचर में आपको दिक्कत आए कि पाँच हज़ार से ऊपर आपका ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, तो आप समझ जाना कि यहाँ पर आपका चौबीस घंटे तक ये पाँच हज़ार ही ट्रांसफ़र हो पाएंगे। यहाँ पर जो दूसरी लिमिट है गाइज वो है यहाँ पर limits on how much you can send. अब यहाँ पर गाइज upi की जो डेली की लिमिट है ना वो यहाँ पर है एक लाख रुपए की। यानी कि मान के चलिए आप गूगल पे एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं और बाकी आप ऐप का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो आप गूगल पे से एक दिन में एक लाख रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो गूगल पे का भी यूज़ करते हैं, फ़ोन पे का भी और पेटीएम और upi ऐप का भी यूज़ करते हैं। तो अब मैं आपको बता दूं कि सारी जितनी भी एप्लीकेशन है ना सबका लिमिट एक लाख है। मान के चले गाइस, ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोगों के माइंड में कंफ्यूजन चलता है कि मैं गूगल पे से एक लाख भेज दूंगा, फ़ोन पे से एक लाख भेज दूंगा, पेटीएम से एक लाख भेज दूंगा, बट ऐसा नहीं है। सारी एप्लीकेशन को मिलाकर ही एक लाख की यहाँ पर लिमिट है, जिससे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पेमेंट जो होती है वो सिस्टम यूज़ करता है upi. तो upi की लिमिट एक लाख रुपए है, इसलिए यहाँ पर जो भी ऐप आप यूज़ करेंगे सबकी मिला के लिमिट रहेगी एक लाख रुपए। इसके अलावा आप जो है एक दिन में जो मनी ट्रांसफ़र करेंगे वो आप दस टाइम कर सकते हैं, यानी कि आप मान के चले किसी को ट्रांसफ़र कर सक करना चाहते हैं तो आप दस दस हज़ार रुपये की दस ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, एक लाख रुपये आप भेज सकते हैं। इसके अलावा आप अगर किसी को रिक्वेस्ट मनी करते हैं गूगल पे से या फिर फ़ोन पे में भी पहले ऑप्शन था, तो आप दो हज़ार रुपये की यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, ठीक है। अब तीसरी कंडीशन गाइज ये है कि हर एक bank की upi की अपनी खुद की एक लिमिट है। जी हाँ गाइज, हर एक bank की ना अपनी upi ट्रांसफ़र करने की एक लिमिट सेट कर रखी है, UPI issuing bank wise limits. तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये जानना होगा कि आपका bank कौन सा है। यहाँ पर देखिएगा बहुत सारे अलग-अलग bank है, जैसे for example Airtel payment bank है, तो यहाँ पर इसकी लिमिट कितनी है, upi ट्रांजैक्शन लिमिट है इसकी टोटल मिलाकर एक लाख रुपए, और यहाँ पर जो है डेली लिमिट है एक लाख रुपए की। तो यहाँ पर बहुत सारे bank है गाइस, जैसे मान के चले किसी का स्टेट bank ऑफ इंडिया में अकाउंट है, यानी कि एसबीआई में, तो एसबीआई की लिमिट कितनी है वो आप नीचे आएंगे तो बहुत सारे bank है, स्टेट bank ऑफ इंडिया आ चुका है, और यहाँ पर देखिए एक लाख रुपए की लिमिट आपकी डेली की रहेगी और आप जो है एक लाख रुपए तक ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बहुत सारे bank ऐसे भी हैं गाइस, जैसे कि यहाँ पर जो है राजस्थान का जो है ग्रामीण bank है, तो उसकी लिमिट है पच्चीस हज़ार रुपये, मात्र पच्चीस हज़ार रुपये लिमिट है। इसके अलावा पंजाब एंड सिंध bank है, उसकी है भाई दस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर आपको अपना bank को चेक करना होगा और आपका bank कितनी लिमिट देता है upi पेमेंट करने के लिए, कितना अलाउ करता है, वो उस पर भी डिपेंड करता है। गाइज अगर आप अपने bank की लिमिट जानना चाहते हैं तो इसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आपको क्या करना है, सीधा जाना है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको क्लिक करना है और वहाँ पर आप अपने जो है upi की लिमिट देख सकते हैं। तो गाइस इस तरीके से आप जो है गूगल पे की लिमिट पता कर सकते हैं कि गूगल पे ऐप से आप कितना पैसा एक दिन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, comment करके ज़रूर बताएं कि क्या आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है या नहीं मिली है।